हेलो दोस्तों, आज की video में हम जानने वाले हैं betnovate-c क्रीम के बारे में। Betnovate-c हमारी स्किन पर क्या काम करती है, कैसे काम करती है और क्या उसके uses हैं, क्या उसके banefits हैं और किन किन परेशान स्किन प्रॉब्लम में इस क्रीम को लगाया जाता है, क्या इसमें इंग्रेडिएंट मिले हुए हैं, क्या क्या इंग्रेडिएंट के उनके फ़ायदे हैं, आज पूरी डिटेल में इस video के अंदर मैं आपको batane wala hu. तो दोस्तों पूरी <laughs> डिटेल जानने के लिए आप video तक, video को एंड तक जरूर देखिए और साथ में अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब <laughs> जाके कर लीजिए, नीचे लाल कलर का बटन दिया हुआ है, साथ में लाइक भी एक ज़रूर कर दीजिए अगर आपको video पसंद आती है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपका दोस्त Manish Nigam, video start करते हैं।
Chaliye dosto, हम बात करते हैं betnovate-c की। यह एक मेडिकल क्रीम है, आपको भारत के हर मेडिकल स्टोर पर बड़ी ही आसानी से मिल जाएगी। इसको बनाने वाली कंपनी का नाम GSK है। GSK Bharat की नंबर वन मेडिकल कंपनी है। अब हम बात करते हैं इसके कोई यूज़ और साइड इफ़ेक्ट्स और उसके यूज़ और banefits की। जैसे इसके banefits दोस्तों यही हैं कि इसे दाद खाज खुजली में इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों इसके अंदर दो प्रकार की कंपोजिशन है, पहला है betametasone, दूसरा है clioquinol. दोस्तों betametasone एक स्टेरॉयड है, यह एक हानिकारक केमिकल को कम करता है। हानिकारक केमिकल क्या होते हैं, जैसे कि गाड़ियों का धुआं, पॉल्यूशन। पॉल्यूशन के कारण हमारी स्किन पर एलर्जी हो जाती है, इसलिए betnovate-c का यूज़ किया जाता है। <clears throat> चलिए दोस्तों दूसरे की बात करते हैं, clioquinol एक ये एक सम, ये संक्रमण को फैलाने वाले फंगल को रोकता है। जैसे कि मान लो हमारे एक हाथ पर दाद हो गया है, वो दूसरे हाथ तक ना पहुंचे, इसलिए clioquinol का यूज़ किया जाता है। दोस्तों अगर हम इस स्किन की सावधानी की बात करते हैं तो उसे अपने आँख, कान, नाक के अंदर जाने से बचाना चाहिए और इसका यूज़ अपने फेस पर अप-, बिल्कुल भी नहीं करना है। ये क्रीम सिर्फ एंटी फंगल्स है, ये क्रीम दांत खाज खुजली में ही इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों अगर आ, मैं इसकी एमआरपी की बात करूँ तो ये तीस ग्राम का ट्यूब है जो कि आपको चालीस रुपये में मिल जाता है और ये आपको एल्युमिनियम का ट्यूब बना होता है। और दोस्तों ये काफ़ी banefits इस क्रीम से मिले हैं लोगों को, उनके दांत खाज खुजली के अंदर और एलर्जी, छोटे-छोटे दाने जैसी प्रॉब्लम्स हो जाती है, दाद हो जाते हैं और वो दांत बढ़ने लगते हैं, फैलने लगते हैं, तो उस कंडीशन में betnovate-c का आपको यूज़ करना चाहिए। और दोस्तों एक बात और, ये जो भी आप दवाइयाँ ख़रीदते हैं मेरी video देखकर या कोई भी क्रीम ख़रीदते हैं तो एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। और डॉक्टर के बिना आपको कोई भी दवाई लेनी नहीं होती। हो सकता है उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, अदरवाइज़ साइड इफ़ेक्ट है नहीं, लेकिन मैं आपको फिर भी एक सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप अपने डॉक्टर के बिना कोई भी दवाई ना खरीदें। चलिए दोस्तों आज की video में बस इतना ही। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो हमारे अ, video को लाइक ज़रूर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों अपने में शेयर करिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ।